उदाहरण 3 MN गुणा 3 बराबर L MN जहां L MN एक 3 अंकों की संख्या है हल आप प्रश्ण पर ध्यान दीजिए यहां प्रश्ण है M N गुणा 3 बराबर L M N जहां L MN तीन अंकों की संख्या है अब N कोई एक ऐसी संख्या होनी चाहिए जिसमें 3 का गुणा करने पर वही संख्या प्राप्थ होती हो और यह अंक दो ही अंक मिलता है हमें N बराबर 0 या N बराबर 5 अगर आप N बराबर 1 लेते हैं तो 3 से गुणा करने पर 1 में अंक 3 मिलेगा जबकि प्रश्ण में हमें 1 में अंक 1 ही मिलना चाहिए इसी तरह से आप अन्य सभी अंकों के साथ भी गुणा करके देख सकते हैं तो 0 से लेकर के 9 अंकों के बीच में केवल आपको 2 अंक मिलेंगे आसे 0 और 5 जिनमें 3 क्या गुणा करने पर वही अंक पुना प्राप्त होते हैं अब सेंख्या MN को हम विस्तारित रूप में लिख सकते हैं इस तरह से MN बराबर 10M धन N प्रेश्ण नानुसार प्रेश्ण में क्या है MN को 3 से गुणा करना है इसलिए MN गुणा 3 बराबर कोस्ठक में 10M धन N गुणा 3 या हम इसको लिख सकते हैं 30M धन 3N और हमारा MN से 3 का गुणा करने पर जो हमें संख्या प्राप्त होती है वह LMN है इसे भी हम विस्तारित रूप में लिखते हैं LMN बराबर 100L धन 10M धन N अब MN को 3 से गुणा करने पर LMN प्राप्त होता है इसलिए हम लिख सकते हैं अब MN के हमारे पास दो मान है N बराबर 0 या N बराबर 5 यदि हम N बराबर 5 लें तो 30M धन N के जगा 5 लेंगे तो 3 पंचे 15 बराबर 100L धन 10M धन 5 या हम लिख सकते हैं हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं 30M रिण 10M यह 10 इदर पक्षांतर करके ले आए बराबर 100L धन 5 धन 15 धन 15 इस तरह आके हो गया रिण 15 तो यह हमें मिला 20M बराबर 100L धन 10 या हम इसको ऐसा लिख सकते हैं M बराबर 100L धन 10 बटे 20 या हम इसे इस तरह से भी लिख सकते हैं M बराबर 10 10L रिण 1 बटे 20 10 से कम 10 10 दुनी 20 तो हम इस तरह से प्राप्ट करते हैं 10L रिण 1 बटे 2 अब इस पर ध्यान दीजिए चूंकि L का मान 0 से 9 के बीच का कोई भी अंख हो सकता है इसलिए जब भी हम कोई अंख लेते हैं दोनों के बीच का तो हमें पूर्ण संख्या प्राप्त नहीं होती पूर्ण अंख प्राप्त नहीं होता है उदाहरण के लिए हम L बराबर 0 लें तो M बराबर मिलता है 0 रिण 1 बटे 2 या रिण 1 बटे 2 इसी तरह से एक लेंगे तो हमें संख्या मिलेगी 9 बटे 2 और इसी तरह से और आगे हम यह देखते हैं कि 0 से 9 तक L के किसी भी मान के लिए M का उचित मान संभव नहीं है अथा N बराबर 5 संभव नहीं है अब हम N के दूसरे मान N बराबर 0 पर विचार करते हैं हमने शुरू में लिखा था 30 M धन 3 N बराबर 100 L धन 10 M धन N यहाँ पर N बराबर 0 रखने पर हमें मिलता है 30 M बराबर 100 L धन 10 M क्योंकि N का मान 0 है इसलिए 30 M धन 3 गुणा 0 बराबर 0 होगा इसलिए हमने 30 M लिखा है यहाँ पर और इसी तरह से N के जगा में 0 रखेंगे 0 किसी भी संख्या से जोडने पर फिर से भ़ी संख्या हमें मिलती है इसलिए 100 L धन 10 M धन 0 बराबर 100 L धन 10 M इस तरह से हम आगे लिख सकते हैं 30 M रिन 10 M बराबर 100 L या 20 M बराबर 100 L तो M बराबर यहाँ से हमें प्राप्ट होता है 100 L बटे 20 20 21 20 25 100 तो M बराबर हमें मिलता है यहाँ से 5 L M बराबर 5 L चूंकि M L के मान 0 से 9 तक ही हो सकते हैं इसलिए L के केवल 2 मान संभव हैं L बराबर 0 और 1 क्योंकि M बराबर 5 L है इसलिए अगर हम L बराबर 2 लेते हैं तो 5 गुणा 2 यानि हमें 10 मिलता है जो 2 अंकों की संख्या है इसी तरह से 3 4 से लेकर 9 तक के अंक लेने पर हमें संख्या हैं 2 अंकों की मिलेंगी अतरह L का मान हमें प्राप्ट होता है 0 और 1 लेकिन जब हम L का मान 0 बराबर 0 लेते हैं तब चूंकि M बराबर 5 L है इसलिए M बराबर भी हमें 0 ने मिलता है ऐसी स्थिती में संख्या L M N भी हमें ऐसी मिलती है जिसके 3 अंक 0 हो जाते हैं अतरह यह संभव नहीं है इसलिए L बराबर 1 होगा और L बराबर 1 लेने पर M बराबर 5 गुणा 1 यानि 5 अतरह हमारा मूल प्रश्न होगा 50 गुणा 3 बराबर 150 करके देखें 1 एक B गुणा B बराबर 96 हो तो B का मान ग्याद कीजिए 2 तीहत्तर M भागित 8 बराबर 9 N में M तथा N का मान ग्याद कीजिए 5 वाद 4 तीहत्तर M भाद 5 yn का मान ग्याद 10 बराबिक रिर भाद 9 बराबर 6 याद 4 बबर एक B डराबर 5 याद ≅